नमस्कार दोस्तों, एस के ब्लॉग में सभी का स्वागत करते हैं। आज की कहानी दिल को छू लेने वाली कहानी है, माँ का ममत्व बेटी से। एक बार की बात है, जब एक गांव में एक माया नाम की स्त्री रहती थी। उसका भरा पूरा परिवार था, धन धान से कोई कमी नहीं थी। माया भी खुश ही थी अपने घर संसार में, लेकिन कभी कभी अचानक बेचैन हो उठती। इसका कारण वह खुद भी नहीं जानती। पति उससे हमेशा पूछता था कि उसे क्या परेशानी है, पर वह इस बात का कोई उत्तर नहीं दे पाती। तीनों ही बच्चे बड़े हो गए थे, तीनों ही किशोर अवस्था में थे। अब उनकी रुचि के विषय में अपने पिता के विचारों से ज़्यादा मेल खाते थे। वे ज़्यादातर समय अपने पिता, टीवी और दोस्तों के साथ बिताते। माया चाहती थी कि उसके तीनों बेटे उसके साथ कुछ समय बिताएं, पर उनकी रुचियां कुछ अलग थीं। अब वे तीनों ही बच्चे नहीं रह गए, धीरे धीरे वो वे पुरुष बनते जा रहे थे। एक सुबह माया ने अपने पति से कहा, क्या मेरी खुशी के लिए आप कुछ करेंगे? पति ने कहा, हाँ हाँ, क्यों नहीं। माया बोली, मैं एक बेटी को गोद लेना चाहती हूँ और इस पे आप सवाल जवाब मत करिएगा। पति को माया की बात सुनकर आश्चर्य हुआ, पर उसने कुछ नहीं कहा। फिर माया ने तीनों बच्चों के सामने भी यह प्रस्ताव रखा। किसी ने कोई आपत्ति तो नहीं की, पर सबके मन में सवाल था, क्यों जल्द ही माया ने डेढ़ महीने की एक प्यारी सी अनाथ बच्ची अनाथ आश्रम से गोद ले ली। तीन बार माँ बनने का सुख भोग लेने के बाद भी आज उसमें वात्सल्य की कोई कमी नहीं थी। बच्चे के आने की खुशी में माया और उसके पति ने एक समारोह का आयोजन किया। सब मेहमानों को संबोधित करते हुए माया बोली, मैं आज अपने परिवार और पूरे समाज के मन में उठे क्यों का जवाब देना चाहती हूँ। मेरे ख्याल से हर घर में एक बेटी होना बहुत ही आवश्यक है।
बेटी के स्नेह और अपनेपन की शीतलता ही घर के सभी लोगों को एक दूसरे से बांधे रखती है। तीन बेटे होने के बावजूद मैं संतुष्ट नहीं थी। मैं स्वयं की परछाई इसमें किसी में नहीं ढूंढ पाती। बेटी शक्ति है, सृजन का स्रोत है। मुझे दुख ही नहीं, पीड़ा भी होती है जब मैं देखती हूँ कि किसी स्त्री ने अपने भ्रूण की हत्या बेटी होने के कारण कर दी। मैं समझती हूँ मेरे पति का वंश जरूर मेरे ये तीनों बेटे बढ़ाएंगे, पर मेरे मातृत्व का वंश तो एक बेटी ही बढ़ा सकती है। आशा करते हैं दोस्तों ये कहानी आपको पसंद आई हो। कहानी के विषय में आपका क्या राय है, कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पे नए हैं तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।